subscribe and join political science by Vivek sir YouTube channel like my videos and share on WhatsApp status friends and groups नमस्कार सभी को सवकत्याप सभी का हमारे YouTube चैनल पर और आज हम लोग फिर से आगे हैं आपके सामने और आजम बिटा करने वाले हैं 11th क्लास का एक और चैप्टर लिए फ्रेस चैप्टर है चैप्टर बहुत इसी है चैप्टर थियोरी बेज़्ट है समझाओंगा पहले कोशन कैसे आएंगे बताओंगा चोटी वीडियो बनाऊंगा ताकि गबराओना और अरामस्या अपना कंसेप्ट आप कर लो कोशन पहला है और चैप्टर का नाम है हम लोकल गौवर्मेंट जाने की इस्थानिय शासन देखिए बहुत सिंपल से बात करते हैं यह एक देश को रूल करने के लिए है सेंट्रल गौवर्मेंट ठीक है अब भाई अकेला अकेला प्राइम मिनिस्टर और साथ में 543 आपके जो होते हैं मेंबर ऑफ पार्लिमेंट्स यह सब मिलके 130 करोड बंदों को समस्था को तो करनी पाएंगे समधान तो इशू होता है ठीक है अब क्या कि हम लोगा ने हम लोगा ने अपना लिया फैटलिजम मतलब कि हम लोगा ने आपे इस्टेट गौवर्मेंट्स को भी शक्तियां बना दी अब भाई सपोस कि 28 स्टे अब काफी है नहीं तो क्या होता है कि देखो सिंपल सी बात है हम लोगों ने लोकल परमटलब होता है कि एक व्यक्ति के सबसे नजदीक शासन को है एक अथौराइए एक अथौर्टी कि जो उनकी समस्याओं को सौल कर सके जो उनकी विलकुल मजदीक हो ठीक है तो हम लोगो करीचा विक्ति जो गाओं में रहता है वो विक्ति पास ने आ सकता टिस्टेंस है टाई में तो इस होते से गाओं के व्यक्ति के लिए अमारे पास में नो लेकिन जो अब नया रूप पश्तों का है वह वह आपका एक तरह से लीगल है लीगल मेंस कि भाई उनको लोगा ने इलैक्षण का रूप दिया तो बेटा सवाल के आता है आपका कि वह टेस गौश्ट्मट्म लोगह लोकल गौवर्मेंट इस गौवर्मेंट एड़ विलेज एन डिस्टिक लेवल ठीक है ना गाओं के इस तरफ पे जल्रके इस तरफ पे जो हज़कर होती है उसको बैटा मंव ये कहते हैं लोकल गॉपटे इस अब गवर्न अब पर क्वोसर्थ तो common people légithis एक व्यक्तिी के सबसे नजदीग जो होता है वह चाहता है वह लोकल गौर्रिम एक बाद के Santa क्या होता में होता है दिल्ल हम काउसलर धांसल राप आप आप का आता है MLA दैना आपको आता है MP थैना आपका आता है CS को फर तो व्यक्ति के सबसी कोन है आपकर काउंसर यानी की कि लिखकि enough खीरिगे in которые are the people people it with convenient for the people to approach the local गोर्मेंट फॉर सॉल्विंग दियर प्रॉब्लम्स बोथ क्विकली एंड विद मिनिमम कॉस्ट अगर गवर्नेंस आपके नजदीक होगी तो कम समय में एधना कम समय में आप मिनिमम कॉस्ट के साथ महां पर अपनी जो नहीं समस्ट को आप उसका पुसको अपना निकाल लें तो इसका बहुत सिंपल साथ को सबाल बेटा यह है कि लोकल गॉर्मेंट इस अबाउट गॉर्मेंट डाट इनुट डे टो डे लाइफ अब देखो भाई सीवर खराब हो गया शीवर मेशू है या किसी और मेशू है तो वो तो आपका सीम और पीम नहीं कराएंगे ना तो स्टर का चोटे से एरिया की प्रॉब्लम को सॉल्घ करने के लिए वी नीड लोकल गॉर्मेंट लोकल कोई अन्प डिलीव है personal knowledge & local interest are essential ingredients in लीख और श्ची सचेल इस प्रॉप करने या में सिसने चानाने प्रेंटνेंट आइसी चाहें ईन्सान-दक्राइब आप निगम के पास जाओगे आपने जो आपके सरपंचा उसके पास जाओगे नेक्स में नजदीक रहती है तूदा पीप नियर तूदा पीपल इटिस कन्विनियन फॉर पीपल तो अप्रोज दग्लो गॉवर्मेंट पॉर सॉल्विंग दियर प्रॉब्लस बोध कुटली एंड मिन्म कोस्ट कम समय के अंदर और जल्दी समस्यां का करने की निवान करने के लिए आपको बैटा लोकल की नीड होती है अब तक बैटा हम लोग पढ़ चुके हैं लोकल गॉवर्मेंट और हम लोगों ने पढ़ लिया हमें इसके जरूरत क्यों है अब देखो यह अगर हम बात करते हैं यह ग्रोथ कैसे हो इसकी तो इसका सिंपल आंसार है कि ग्रोथ ओफ लोकल गॉवर्मेंट लेकिन पहले यह गॉवर्मेंट जो थी वो डेमोक्रिटिक बिल्कुल भी नहीं थी यह डेमोक्रिटिक अब हुई है अब कैसे हुई है यह हम बेटा बात करते हैं इस बिलीव डैट सेफ गवर्निंग विलेज कम्मुटिश एगिस्टिट इन इंडिया फ्रम अर्लिए सभाज ठीक न देखा न हमारे देश में हम लोगों ने वर्ड यूज किया लोग सभा मिधान सभा क्यों यूज किया है क्यों कि समातलब होता है एक ग्रूप पंचायतों का रूप ले लियाने की पांच मुख्याओं की एक गवर्निंग बॉडी एंड इस पंचायत रिजॉल्फ इशूस एड़ विलेज लैवल हर गाउं की अपनी एक पंचायत होती थी आप लोगोंने मुवीज में भी देखा होगा आपका यह है इन मॉडन टाइम इलेक्टिट गवर्मेंट बॉडिस वर क्रेटिट आफटर वन डबल एट टू की कह और एक और यह बैटा वन मांस बनेगा से आपका लॉड रिपन को हम लोग क्या बोलते हैं जो हमारा थो स्टाम पर एक तरह से इसी ने स्टार्ट किया था सो यह था हमारा वाइस आप इं आप मतलब से लेंग करने होते हैं कि मतलब नॉर्म वन मांस पूसते हैं फॉलोविंग ता गॉवर्मेंट ऑफ इंडिया एक वर्णाइन वन नाइन वन नाइन विरेज-बन-थाइस वर स्टैबलिस हमारे भारत में जो पंचयातों का एक तरह से ऑफिशल इस्ताम वोग आप सभी जानते हैं, what is the meaning of centralized, शक्तियां सिर्फ एक हाथ में होना है, what is the meaning of this word, it means कि शक्तियों को आप बाट दो, मतलब आपने एक central government रखी है, एक state government है, एक आपकी local government, it's like आपका federalism कि आपकी जो है, वो बात आपकी की जा रही है, अभी बटा हम लोग part 1 discuss कर रहे है, I hope कि ने बनाया संविधान, तो संविधान में हम लोग ने पंचायतों का मुद्द तो ने रखा, यह समाल तो मायद में आता होगा आपकी यार, उस्ते हम लोगा ने अमेंडमेंट क्यों किये, पहले क्यों ने किया, तो इसके पीछे बेटेक रीजन है, सवाल क्या है, why was the subject of local government वो भाई धरम के नाम पे हुआ था, ठीक है, तो हमारे लोगों लेता हूं मैं ये था कि यार शोटे लोगों इस तरह पर करवाएंगा नहीं है, तो शायद हमारा देश बटना चाहिए, यानि कि अगर अगर हम लोग देश को चोटे-चोटे पार्ट में अगर हम लोग इनको देंगे पावर्स तो शायद हमारा देश की एकता, जो हमारी एकता है, वो खुराब हो चाहिए, Secondly, there was a powerful voice in the cultural assembly led by Dr. Bheemrao Ambedkar की आवाज थी, which felt that perfection and the caste-ridden nature of the society would defeat the noble purpose of local government at the ruler level. ठीक है, इन्होंने काता है बई कि यह जो एक society होती है, मतलब जो छोटे-चास्ट होती है, यह शायद उनको थाई से काम नहीं करने देंगी, जो छोटी-कास्ट है एक तरह से, यह जो फैक्शन बने हुआ है, इनकी वजए से आरचने आएंगी local government ने, इसलिए इस चीज़ क इतनी इपोर्टेंस नाइम ले थी, at the time of framing of the constitution, ठीक है, अब हम बेटा बिलकुल एक तरह से last concept में हमारे इस पार्ट बन के हैं, तो यहाँ पर पूछ रहे है, local government in independent India, तो भाई, यह सबसे पहले बात हो है, local government को हमारे country में boost का मिला, यह मिला था 73rd और 74th amendment की बात में, First, in the line, the community development program in 1952, यह बटा community development program, one mark के point से पढ़ सकते हैं, which sought to promote people's participation in local government development in range of activities, इस program के दोबरा हम लोगा ने सुटे-टे समाज को activities में इलवाल कोना शुरू किया था आपका, A three-tier panchayati raa system of local government was seconded for the rural areas, यह three-tier structure अभी आपर होगे आगे था क्या या आपको है, Some states like Gujarat, Maharashtra adopted the system of elected local bodies around 1960s, कुछ राज्यों ने तो बड़े राज्यों ने पहले ही कर लिया थे लिगे कुछ ने आपका बाद में के आपको है, Next, many states had indirectly elections to most local bodies, in many states, the actions to local bodies were postponed from time to time, कुछ states में होते हैं direct, कुछ में होते हैं आपके indirect, After 1970, 1987, a thorough review of functioning of local government institutions were initiated, 1997 के बाद, पहले बाहर भारत में हमारे एक proper functioning के बात चली, in 1989, dates पर फोकस कर रहा हूँ है आपकी exam में आते हैं, the PK ठंगन committee recommended constitutional recognition for the local government bodies, इस व्यक्ति की committee ने बता दिया कि भाई आप में करना ही पड़ेगा, तो यह था आपका part 1, अभी इस पार्ट में मैंने आपको इस chapter का इस chapter का main जो बुद्धा शुरू होगा, और वो शुरू होगा हमारी next video में तो बेटा मिल से हमारी अपनी next video में थैंक्यू सो मुझ बेटा लाइक करें शेयर करें कमेंड करें सब्सक्राइब करें और अगर आपको इस chapter के नोट्स नहीं है तो आप नोट्स कर सकते हैं, 382196, इस नमबर पे WhatsApp या कॉल का किया, यू कन पर्चेस मैं नोट्स, बबाबाय, टेक्यार,